स्थिर्टा तो केवला विश्वास से आती है स्थिर्टा के लिए विश्वास अभिभाए विश्वास और शांती की निरंतर्ता बनाये रखना कैसे संभाव है इस नकरात्मक्ता का प्रसार हम कैसे रोकें प्रभू केवल इस जागरुपता से कि सब कुछ हम से सब बद्ध नहीं है जब भी किसी व्यक्ति के कारे में हम भाव प्रबल हो तो आंकार है व्यक्ति जैसा भी हो उसे अस्तेत्व केवल ऐसा ही प्राप भगा व्यक्ति यदि अपने कर्मों के लिए अपने को तरटाई सचे तो व्यक्ति किसी और को उत्तरदाई समझेगा तब तक व्यक्ति यदि यह सोचे कि उसके दुख का कारण को यह और दो सुखी कैसे रह पाएगा यह संभव है क्योंकि दूसरों को परिवर्थित करना उसके बश्में ने वो तो केवल अपने आपको परिवर्थित कर सकता यही एक स्वतमत्रता है उसके पास जो पीड़ा है जो कश्ट है व्यक्ति के अपने भाल है अपने निर्ने के भाल है और जिस दिन वो अपने निर्ने परिवर्थित करने है उसे दिन उसके चीवन में परिवर्थन भी आजाएगा जिनों ने जीवन के प्रतिख्रणा सिखाई उन सभी व्यक्तियों ने बृत्वी को नर्क बनाने में अपना योगदान दिया इसलिए अधिकांश व्यक्ति अपने तोश, अपनी दुटियां और अपनी व्यर्थता को जीवन पर आरोपित कर मुक्त हो जाते उने लगता है कि जीवन ऐसा ही होता और उसके समक्ष को बिवश्य वो ये नहीं समझते कि वो जिन प्रवर्थियों को लिए वो प्रवर्थियां दुख को जन्म देने वाली प्रतियां है वो अपनी अज्ञानता के कहरा है इस अनमे ज्यान और वो अपने एंकार पी इस्वीकार नहीं कर पाते हैं कि वो तो कुछ जानते हैं एंकार सरवक्यता का प्रहमुत्पन्न करता है नजानने की स्वीक्रती बहुत बड़ी बिनवर्था और वही पवित्रता भी है हमें संसार में संतुलन को बनाए रखने के लिए पवित्रता क्या अधिक क्या हो शक्ता किन्तु प्रभू इस पवित्रता में कौन से लक्षन अनिवारें अनेकों लक्षन किन्तु इन परिस्थितियों में जो सबसे अधिक मात्व पून है वो है सतेत्वा सकारात्मकूर्जा का सबसे पावन स्वरूप सतेत्वा इस सतेत्व परमात्रत विश्वासी पन्यात्त प्यत्ती को स्रक्षत रखने के स्रक्षत